हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सब। स्वागत है इस बेहतरीन चैनल में। आज हम Biomolecules करेंगे। Biomolecules काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है NEET पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अभी तक इस चैनल को आपने Subscribe नहीं किया है तो इसे Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि ये चैनल आपको डॉक्टर बनाने में सक्षम है और आप डॉक्टर बनेंगे ही बनेंगे। तो इस चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। और पहली दफ़ा इस सेशन में आए हैं तो ज़रूर इसको यहाँ पे बेल आइकन है, बेल आइकन में ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आप बेहतर कर पाएँ, राइट, आप अच्छा कर पाएँ। जो भी बच्चे नए हैं, जो भी बच्चे नए हैं तो नए बच्चों के लिए ये हो सकता है कि आप इस टेलीग्राम से जुड़ जाएं। टेलीग्राम से जुड़ जाएंगे तो आप डॉक्टर बनने में बहुत ही सहायक और भूमिका आपको नज़र आएगी और आप डॉक्टर बन सकते हैं। आ, मैं अनअकैडमी पे हर दिन सुबह नौ बजे और शाम को आठ बजे LIVE क्लास लेता हूं, तो आप मेरे LIVE क्लास का हिस्सा बन सकते हैं जहां पे हम मॉक टेस्ट वगैरह कर सकते हैं। और आ, मेरे बैच चल रहे हैं, कोड में Dr S K Singh आपको लगाना है। Biomolecules बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और बहुत ही कंफ्यूजिंग चैप्टर भी है आ, अगर आप बात करा जाए। एक्चुअली मेरा थोड़ा सा पेन नहीं चल रहा है तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो but before starting this series थोड़ा सा हम आपसे बात भी कर लेते हैं साथ के साथ। दो मिनट लगेगा, पेन चार्ज हो जाएगा। uh, एक दो चीज़ें आपसे कहनी है कि uh, थोड़ा सा मनोबल मेरा डाउन हो रहा है क्योंकि uh, जिस एक्सपेक्टेशन से इस सीरीज़ को स्टार्ट किया था शायद वो एक्सपेक्टेशन फुलफिल होता हुआ नहीं नज़र आ रहा है। आ, पता नहीं क्यों, मुझे लगता है कि मैं मेहनत बहुत ज़्यादा कर रहा हूँ। सबको खैर लगता है, है ना, आप भी पढ़ते होंगे तो आपको लगता होगा कि आप बहुत मेहनत कर रहे हैं, है ना। तो देखो, मेहनत तो सभी लोग करते हैं, तो इसलिए हाँ, थोड़ा सा ऐसा लगता है कि कुछ और कराना चाहिए। आजकल बहुत ज़्यादा मॉक टेस्ट चल रहा है, मॉक टेस्ट कराना चाहिए। बट मैं, मुझे लगता है कि यार मैं मॉक टेस्ट तो अनअकैडमी पे कराता ही हूँ दो दो घंटे, तो उधर हम मॉक टेस्ट कर रहे हैं, यहाँ पे हम थ्योरी कर रहे हैं, तो दोनों का एक कॉम्बिनेशन आप सबको एक बेहतर दिशा में लेके जाएगा। खाली हम मॉक टेस्ट करेंगे तो मुझे नहीं लगता है कि ये एक फ्रूटफुल होगा आप सबके लिए। भले ही व्यू कम हो बट कभी भी क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाता है। आप, आप सबको पता है कि हज़ार दो हज़ार बच्चे ही रेगुलर होते हैं, आ, उन्हीं में से सिलेक्शन होगा, ये, ये बात तो तय है। मतलब आप समझ रहे हैं कि आप पंद्रह बीस मिनट में एक बड़े चैप्टर को रिवाइज़ कर रहे हैं, ब्रश करते हुए रिवाइज़ कर रहे हैं, खाना खाते हुए रिवाइज़ कर रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। और this is a great initiative.
हाँ, इसलिए इस सीरीज़ को बंद नहीं किया जाएगा, ठीक है। बहुत बार ऐसा दिमाग में आया था कि इसे बंद कर दिया जाए थोड़ा सा, है ना, तो इस सीरीज़ को बंद नहीं किया जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल ये सीरीज़ बंद नहीं होगा, ठीक है। और आप सबका प्यार है, है ना, और बहुत बार बहुत तेज़ी में पढ़ाने की वजह से आप सब बिल्कुल इससे विचलित हो जाते हैं। मैं आप सबका नाम मैं नहीं ले पाता हूँ, फातिमा, निधि, हर्ष, कुरैशी, गौरव, ऋतिक, शमशीर, मयंक, राहुल, अमृत, किट्टू, त्रिशा, है ना। बट आप सब बहुत अच्छा मेहनत कर रहे हैं और इस मेहनत का परिणाम आप सबको मिलेगा, इसमें कोई भी शक नहीं है, ठीक है। हेलो अमृत, तो प्लीज़ इसे शेयर करते रहिए, आपका मनोबल कम नहीं होना चाहिए। इस वीडियो का लिंक अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पे लगाइए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, ताकि मेरा भी थोड़ा सा मनोबल बढ़े, और हम दोनों का मनोबल जब बढ़ेगा तभी कुछ बेहतर किया जा सकता है। आ, सिर्फ एक से काम नहीं हो पाएगा, है ना, एक से काम नहीं हो पाता, दोनों का मनोबल बड़ा होना चाहिए तभी बात बनेगी, है ना, सिर्फ एक से काम नहीं चल पाता है। तो वही है, ठीक है। तो चलिए करके देखते हैं। अब पेन चार्ज हो गया है, Biomolecules शुरुआत करते हैं। <clears throat> So all carbon compound that get bit, uh, that that uh, all carbon compound that we get from the living tissue, that we get from the living tissue, they are called biomolecules. मतलब जितने भी लिविंग टिश्यू से हम ऑब्टेन करेंगे उसे हम बायोमोलिक्यूल्स कहेंगे। All elements present at the sample of crust, अगर आप कुछ अर्थ से कुछ सैंपल ऑफ क्रस्ट को लेते हैं तो और उसे लिविंग टिश्यू के साथ मैच करेंगे तो एग्जैक्टली वो मैच हो जाएगा, एग्जैक्टली वो मैच हो जाएगा। Now we have a organic compound which is present in the living tissue, amino acids, lipids, nucleic acids, uh, nucleic acid, uh, carbohydrate, protein, enzyme. Nucleic acid में आता है हमारा nitrogen base, uh, nucleoside, nucleotides, right. Now we have amino acids. Amino acids, the organic compound containing the amino group and acidic group, they are called uh, on the same the same carbon, that is called alpha carbon, which is called amino acid. तो this is the alpha carbon जहाँ पे कार्बोक्सिलिक ग्रुप और अमीनो ग्रुप एक साथ हैं। Example is glycine, example is glycine. यहाँ पे एलिनिन का एग्जाम्पल आप देख पा रहे हैं, जहाँ पे कार्बन है, है ना, और यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड और अमीनो ग्रुप है, दे आर कॉल्ड एलिनिन। तो this is amino acids. Amino acid total twenty होते हैं, out of twenty ten ten are essential which is required uh, from the required for the body for the synthesis of protein. और एसेंशियल अमीनो एसिड हमारी बॉडी सिंथेसाइज नहीं करती है, तो हम डाइटरी सोर्स से इसको लेते हैं। Non essential amino acid they are not required as well. तो इसे याद करने का तरीका है टॉल, एच एम टी और वी एम टी, ठीक है। तो टायरोसिन, अर्जिनिन और केमिस्ट्री में आप इसे देख सकते हैं। तो अमीनो एसिड्स <clears throat> Amino acids are essential component of all the living cells and they are building blocker of the protein. मतलब प्रोटीन जो है, हाँ, अगर हम लीनेज की बात करें तो alpha keto glutaric acid, glutaric acid से बनता है हमारा अमीनो एसिड, अमीनो एसिड से बनता है प्रोटीन, और प्रोटीन हमारे बॉडी के फिजियोलॉजी में इम्पॉर्टेंट होता है, सहायक होता है। तो दिस इज अ लीनेज। तो amino acid are essential component of all the living cells, they are building blocker of protein, building blocker of protein, ये बिल्डिंग ब्लॉकर ऑफ प्रोटीन कहा जाता है। तो the based on the amino amino group and carboxylic group, है ना, amino group and carboxylic group, amino acid divide होते हैं सिंपल अमीनो एसिड्स और complex amino acid, simple amino acid and complex amino acid, simple amino acid and complex amino acid. तो सिंपल अमीनो एसिड और कॉम्प्लेक्स अमीनो एसिड में देखते हैं तो they have a amino group, one carboxylic group, और glycine is a simple amino acid, exactly example से क्वेश्चन आता है। Complex amino acid, they have a one amino group and one carboxylic group and one functional group. Serine is a complex के एग्जाम्पल है। अमीनो एसिड फर्दर क्लासीफाई होते हैं तीन चीज़ों में, एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल। एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल। एसिडिक में ग्लूटामिक एसिड आता है, बेसिक में लाइसिन आता है, न्यूट्रल में वेलिन आता है, न्यूट्रल में वेलिन आता है। Now we have aromatic amino acids. Aromatic amino acids में क्या होता है? Tyrosine, phenylalanine, tryptophan. Tyrosine, phenylalanine, tryptophan, they are called aromatic amino acids. तो amino acids are mostly synthesized from alpha ketoglutaric acid, और अमीनो एसिड से प्रोटीन आता है। They are precursor of amino acid. Precursor का मतलब उससे वो सिंथेसाइज हो रहा है। Now we are talking about the talking about the talking about the lipids. The lipids lipids molecules are insoluble, आप इसे घोल नहीं पाएंगे पानी के अंदर, but they are fairly soluble in organic compound like ether, alcohol और बेंजीन में पार्शियली ये घुल सकता है। Insolubility of lipids in water is due to the polar group. क्यों नहीं घुल पाता है? Because the polar group and they contain the much smaller, they are the non polar portion, they are a hydrophobic hydrocarbon chain. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, NEET में आया हुआ सवाल है। तो उसको हिलाया जाता है तो water lipids are often form the small droplet, they are called micelles, इसको हम मिजल्स कहते हैं। The complex is form is emulsion, और कॉम्प्लेक्स जो बनता है इसे हम इमल्शन कहते हैं। Now we have a fatty acid. Fatty acid is a carboxylic carboxylic group which is attached to the R group. R may be the methyl और इथाइल व्हाटएवर, ठीक है, एथाइल और methyl whatever.
The most common fatty acids is, uh, C16 or C18. Fatty acids has a polar head and non-polar head which contain the carbon chain. ये पोलर है और ये नॉन पोलर टेल है। फैटी एसिड्स जो होता है, fatty acids on the basis of single और double bond, they may be the saturated और unsaturated. Saturated, all carbon compound saturated, that is all single bond are present. मतलब सैचुरेटेड का मतलब ही होता है single bond, S for saturated, at for single bond. Solid at 20 degree centigrade और, uh, uh, <clears throat> palmitic acid और stearic acid is example. Unsaturated में double bond is present, carbon chain, and, uh, lipids at 20 degree centigrade, linoleic acids इसके एग्जाम्पल हैं। कुछ स्पेशल टाइप के, uh, अमीनो एसिड्स होते हैं जैसे कि वैक्सेस, ठीक है। Waxes, they are ester with the fatty acid with the monohydric alcohol. They are normally solid, but, uh, when they are heated, they turn into the liquid. Liquid में बदल जाता है। Wax D, wax D tuberculosis और लेप्रोसी वाले पेशेंट के जो सिम्टम्स होते हैं इसी के वजह से होते हैं। लेमोलिन पाल्मेटिक एसिड और कोलेस्ट्रॉल का संगम है। They are secreted by the fur bearing mammals. They keep fur soft and shiny ताकि वो फ्लाई कर सकें। वी वैक्स आप जानते ही हैं, स्वप्निल बेटा रहने दो। वी वैक्स, पाल्मेटिक एसिड और hexacosyl, they are used to formation of bee hive. Suberin, it is a simple lipids formed by the esterification with the glycine. Sphingolipids, they are formed by the esterification of some sphingosine alcohol और, uh, with a fatty acid glycerol is absent. Glycerol यहाँ पे absent होता है। तो many lipids have both glycerol and fatty acids. The fatty acid are found esterified with the glycerol and they can be the monoglyceride, diglyceride and triglycerides. Derived lipids के बारे में बात करें, they are synthesized from the, uh, synthesized from the simple lipids. Uh, prostaglandin, they are synthesized from the fatty acid and arachidonic acid. They, the body secretion is also called local hormone. इसे local hormone कहते हैं prostaglandin को। Prostaglandin is concerned for the pain. जब menstrual cycle में prostaglandin secrete होता है, child birth में prostaglandin secrete होता है, local hormone इसे कहा जाता है। Since they are not secreted by any gland but they, uh, but, but by the body cells. Main function vasoconstriction, blood vessel को कंस्ट्रक्ट कर देगा, मसल के मूवमेंट को, and production of sensation of pain, दर्द में ये निकलता है। Oil have a lower melting point, ginger oil hence remain oil in the winter. Lecithin important है। लेसिथिन क्या करता है कि, अ, लंग्स में रिलीज होता है, लंग्स में सिक्रेट होता है twenty two, uh, 22 week of pregnancy. और, अ, लेसिथिन का मेन काम ये होता है कि, अ, ये एल्वोलाई को कोलैप्स होने से बचाता है। जब, अ, पहली बार बच्चा बाहर आता है तो सांस लेता है, सांस पूरा अंदर जाता है और अंदर जैसे ही जाएगा तो, अ, उसका एल्वियोलाई इन्फ्लेटेड होता है और फिर वो कोलैप्स ना हो तो the lecithin and surfactant both are play a very vital role for the recoiling and, uh, construction of the alveoli. तो they are phosphorus, uh, and phosphorylated organic compound. इसलिए यूएस में 22 वीक ऑफ प्रेगनेंसी के बाद अगर कोई, अ, गर्भपात कराता है, अ, है ना, फीमेल, अ, दैट फीटिसाइड्स कराता है, तो उसे लीगल नहीं मानते हैं। प्राइमरी एंड सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। They are involve in the normal growth and development of the reproduction, that is the primary metabolites. Example of primary metabolites are carbohydrate, fats and protein. They are not poisonous. But the secondary, uh, metabolites, they are not directly involved in the normal growth, development and reproduction. Example of secondary metabolites are alkaloid, tannin, resin, gum and latex. Some of this compound are poisonous. कुछ poisonous होते हैं। Uh, this table is quite important और NEET में इससे सवाल आता है। पिगमेंट में अगर सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स में बात करें तो कैरोटेनॉइड्स, एंथ्रोसाइनिन, एल्कनॉइड में मॉर्फिन, कोडिन, टर्पेंटाइन में मोनोटर्पेंस, डाइटर्पेंस, एसेंशियल ऑयल में लेमन ग्रास ऑयल, टॉक्सिन में अर्बिन रेसिन, लेसिथिन में कोंकावेलिन ए आया हुआ क्वेश्चन है, ड्रग्स में विनब्लास्टिन, ककम्ब्रिन, पॉलिस्टर सब्सटेंस में रबर, गम, सेलुलोज। बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है। <clears throat> सो बायो मैक्रोमोलिक्यूल्स के बारे में बात करें तो the molecules, uh, less than 1000 dalton, they are usually refers to as a micromolecules or simple biomolecules. They are found in the acids insoluble fractions and they are called macromolecules and biomacromolecules. Lipid are the smaller molecular weight and, uh, macromolecules from the cytoplasm and organelles become acid insoluble fractions. Now we have a carbohydrates. Carbohydrate named such because the most of the carbon is hydrogen and oxygen. They are hydrated of oxygen, uh, hydrated of hydrogen and oxygen in the same ratio, and they are termed hydrated of carbon. <clears throat> They are classified into the two main parts, the sugar and polysaccharides. Sugar is a micromolecule sweet in a taste. Polysaccharides, macromolecules not sweet in a taste. Sugar, they are crystalline, soluble in water, name and with the O's, all are reducing, triose, pentose, hexose. Polysaccharide not crystalline, insoluble and non-reducing. Now we have a monosaccharides. Monosaccharides, they follow the general formula C N H two N O N. They cannot be broken down, uh, simpler carbohydrates so that they are represent the simplest type of carbohydrate. मतलब मोनो को आप और सिंपल नहीं बना सकते हो, ये खुद ही सिंपल है, इससे ज़्यादा सिंपल नहीं हो सकता है। They are classified on the basis of number of carbon atom and chemical group. Number of carbon atom mono में 3 से 7 कार्बन होते हैं, ट्रायोज में 3 कार्बन, टेट्रोज में 4 कार्बन, पेंटोज में 5, हेक्सोज में 6, हेप्टोज में 7। एल्डिहाइड में एल्डोज, ग्लूकोज, हेक्सोज और कीटोन में कीटोज और फ्रक्टोज।
Now we have oligosaccharides. Oligosaccharides is micromolecules, ये भी काफ़ी छोटे होते हैं। <clears throat> They are formed by the polymerization of 2 to 9 monosaccharide subunit, which join with the each other by the glycosidic bond. Maltose, lactose, sucrose, O's O's आएगा, and this is very important. Lactose milk sugar कहा जाता है, जो ग्लूकोज और गैलेक्टोज से मिलकर बना होता है। NEET में क्वेश्चन आया हुआ है इससे। तो पॉलीसेकेराइड ग्लाइकल ग्लाइकन के बारे में बात करें तो they are form by the polymerization of more than 9 monosaccharides on the basis of monomers is classified the glycan, that is called homosaccharides and heterosaccharide. Homo means same type of monosaccharides present in polysaccharides and they are different type of monomers. Polysaccharide is a long chain of sugar. Sugar के बहुत सारे चेन मिलके पॉलीसेकेराइड्स बनाते हैं। सैकराइड्स का मतलब ही होता है मीठा। बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ पॉलीसेकेराइड्स है मोनोसेकेराइड, सारे मोनोसेकेराइड मिलके पॉलीसेकेराइड बनाते हैं। Cellulose is a homopolymer. Cellulose does not contain complex helicals. Insulin is a polymer of fructose. Insulin is a polymer of fructose, and yes, uh, plant cell wall is made up of cellulose. Plant paper from the pulp of the cellulose and cotton fiber is also a cellulose. Exoskeleton of arthropod made up of complex polysaccharide chitin. Exactly ये क्वेश्चन आया हुआ है। Cell wall of the most fungi consists of chitin and cellulose. Phytellum hyphae they contain the cellulose. तो <clears throat> शुगर के बारे में बात करें तो दो टाइप के शुगर होते हैं, one is called reducing, other is called non reducing. इससे भी सवाल पूछा गया है। शुगर uh, में देखा जाए तो sugar which have alpha free old ketone body can be reduce copper ion and Benedict solution which causes the change in the color from the blue to orange, that is a monosaccharide, lactose and maltose disaccharide. Non-reducing uh, aldehyde and ketone SRT से याद कर सकते हैं, सुक्रोज, ट्राइओज, रॉफिलोज। प्रोटीन के बारे में आइए बात करते हैं। The word protein is derived from the Greek word proteosis, that is a first term protein, protein was given by Berzelius. Formation of protein, protein जो होता है पेप्टाइड बॉन्ड से मिलके बना होता है। Protein are formation by condensation of amino acid. सारे अमीनो एसिड एक साथ जुड़ के प्रोटीन बनाते हैं और किससे जुड़ते हैं? पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़ते हैं। Structure of protein, protein exist in a four basic structure, primary, secondary, tertiary और quaternary. Depending on the construction, depending on the twisting, अलग अलग नेचर है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट लाइन है, the collagen is the most abundant protein in animals. NEET में आया हुआ क्वेश्चन है। और यहीं पे एक और भी है रुबिस्को, जो क्वेश्चन आया हुआ है, rubisco ribulose biphosphate carboxylase oxygenase is the most abundant in biosphere.
तो each protein is a polymer of amino acid. Protein is always heteropolymer, मतलब अलग-अलग चीज़ों से मिलकर बना होता है। स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन के बारे में बात करें तो primary structure is represented the sequence of amino acid present in protein. F Sanger ने इसे सबसे पहले इसके स्ट्रक्चर पे काम किया था। तो according to the Sanger, insulin is 51 amino acid and the primary structure and secondary structure are present which are interconnected by the disulphide bond. ये आया हुआ क्वेश्चन है कि इंसुलिन के अंदर, अ, कौन सा बॉन्ड रहता है। First amino acid is called N terminal amino acid और last amino acid is called C terminal amino acid. Secondary structure के बारे में बात करें तो it is form by the folding of polypeptide bond due to the formation of hydrogen bond and it has two basic type, दो बेसिक टाइप होता है। One is called alpha helix and one is called beta platelet. Now we have a alpha helix due to the formation of hydrogen bond between the N carbon form the C carbon and polypeptide are helically coiled structure. Alpha helix can be the right-handed and left-handed, uh, which is called fibrous protein, actin, myosin, tropomyosin, hemoglobin, myoglobin. Beta platelet, two polypeptides come together to form a secondary structure of hydrogen bond. Tertiary structure, 3D वाला structure है and found in the globular protein. Globular protein में ये पाया जाता है। It is formed further by folding of secondary structure, मतलब secondary ही मिलके टर्सरी बनाएगा, टर्सरी मिलके क्वाटनरी बनाएगा। इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं? Hydrogen bond, ionic bond, disulphide और हाइड्रोजन, अ, इंटरेक्शंस होता है। मायोग्लोबिन इसका एग्जाम्पल है। Quaternary structure, 4D structure, it is form by the specific geometrical arrangement of tertiary structure. Tertiary का ही ये फर्दर वो है। Since the quaternary has a many globular subunit, they are called multi, multi, uh, meric protein, <clears throat> uh, multimeric protein. Uh, uh, the, uh, uh, tertiary structure can be seen in a hemoglobin. Uh, tertiary structure is seen in a hemoglobin. Uh, denaturation of protein के बारे में बात करें, the loss of nature structure of protein which can be due to the physical agent like the high temperature, X-rays, UV rays. Denaturation का मतलब होता है कि आप बार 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 किसी प्रोटीन को वो करोगे, मतलब कि, अ, ख़राब हो जाएगा, मतलब हाई टेम्परेचर दोगे तो प्रोटीन डीनेचर होता है। जैसे हमें, अ, फीवर ओवर होता है तो हमारे प्रोटीन डीनेचर होने लगते हैं। केमिकल एजेंट में acid, alkaline, alcohol is a correct example. Now we have a denaturation, they lead to the loss of biological activity of protein. The enzyme globular structure, uh, 100 degree centigrade पे denatured हो जाता है, that is called breakage of bond, bond टूट जाता है। Now we have a classi-, uh, classification of basic, uh, basis of salinity, the fibrous, glomerular and intermediate. Fibrous insoluble, secondary structure, myosin and actin.
Globular, they are soluble, tertiary structure, enzyme and hormone, enzyme and hormone है, और इंटरमीडिएट फाइब्रस और सोलेबल होता है, ठीक है। Now we have a nucleic acid. आप ट्वेल्थ में सारा चीज़ पढ़े ही हो तो इसे हम मैं स्किप कर देता हूँ, है ना। तो ये डीएनए वगैरह मैं स्किप कर रहा हूँ क्योंकि मैंने मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में क्लास ट्वेल्थ में पढ़ाया है, है ना। बीस मिनट के अंदर मैं पूरा का पूरा पढ़ा है, तो ये मैं बहुत ही आसानी से ऐसे स्किप कर सकता हूँ। ये सारा चीज़ मैंने पढ़ाया है, तो आप उस क्लास को देख सकते हैं। ग्लाइकोलिसिस बॉन्ड वगैरह, ये इरविन चराफ रूल भी मैंने पढ़ाया हुआ है, A plus T divided plus G plus T. Now we are talking about the metabolism. The chemical reactions occurring inside the living organism is called metabolism. जितने भी हमारे शरीर में केमिकल रिएक्शंस होते हैं they are called metabolism. और metabolism is of course there is a exclusive characters as per NCERT says. But अगर मेटाबॉलिज्म और कंसिस्टेंस है तो consistency consistency should be the answer. Carbohydrate metabolism, carbohydrate monosaccharides are simple sugar and they are absorbed inside the cells. Turnover of enzyme is what कि कोई एंजाइम कितने समय में आ, अपने सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करता है, that is a turnover. So metabolic pathway is catabolism and anabolism. Catabolism में कैटाबॉलिज्म में बेसिकली एनर्जी सोर्स होता है, एनर्जी यील्डिंग प्रोसेस होता है, मतलब इसमें एनर्जी uh, लगता है, और एनाबॉलिज्म में एनर्जी बनता है। एंजाइम के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। तो enzyme are discovered by the Berzelius and almost all the enzyme are proteinaceous in nature. This section is quite important. Some nucleic acid is also uh, act as a protein and they are called ribozyme. Enzyme are made up of protein and backbone of protein is amino acid. Backbone of protein is amino acid. Protein uh, chain fold upon itself and the chain is a crisscross to produce a active site. आप एंजाइम में देखेंगे तो एंजाइम का ये जो ग्रूव है this is called active site, जहाँ पे सबस्ट्रेट आके बाइंड होगा, तो सबस्ट्रेट आके बाइंड होगा। एक्टिव साइट इज अ, इस लाइन से बिल्कुल क्वेश्चन आया हुआ है। Active site is a cervices और pocket in which the substrate it bind. Active site of enzyme is responsible for the high rate of catalytic conversion. So inorganic catalysts work efficiently at high temperature and high pressure. Enzyme get damaged um, uh, to the 40 degree centigrade, क्योंकि हम 37 डिग्री सेंटीग्रेड पे सही से काम करते हैं। Uh, the chemical component undergo the two type of changes, the physical changes and chemical changes. Physical में uh, change in the shape without a breaking bond, change in the state of matter. Chemical bond, the bond a breakdown, formation of new bond, hydrolysis of starch into the glucose. Rate of physical and chemical process affected by the temperature and pH. तो इस पे भी काफ़ी बदलाव देखा जाता है। कार्बोनिक हाइड्रेज का सबसे ज़्यादा टर्नओवर है, सबसे ज़्यादा टर्नओवर है, आ, है ना, बहुत तगड़ा तरीके से काम करता है, कन्वर्जन रेट बहुत फास्ट है। Enzyme are thermolabile, they become inactive at high temperature. अगर हाई टेम्परेचर देंगे तो काम नहीं करेगा, they are called thermolabile. Thermostatic का मतलब होता है वो स्टैटिक रहेगा, आप कितना भी टेम्परेचर देंगे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। कुछ टर्नओवर है, carbonic anhydrase 36 million, lysosome 30 million, catalase 5 million. Efficiency of enzyme can be measured from the turnover, how the enzyme can converted uh, to uh, product uh, very efficiently in less time. Chemical conversion of active site, जैसे ये ये एक्टिव साइट है जहाँ पे सबस्ट्रेट आके फिट होगा। Substrate the chemical which which convert into the product, ऐसा सबस्ट्रेट जो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो सके। जैसे आप सब सबस्ट्रेट हैं और मैं एंजाइम हूँ, आप मेरे क्लास में आ रहे हैं, है ना, मेरे से पढ़ रहे हैं, and you are the substrate and you become a doctor, right. तो substrate become a doctor, substrate become a product like doctor. Enzyme remain same, मैं पिछले अगले साल भी पढ़ाऊंगा, तो enzyme remain same but the substrate can be convert into the product. तो आ, यही है कि this is active site, this is the active site, और uh, यहाँ पे सबस्ट्रेट आया, एंजाइम एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बना और फिर सबस्ट्रेट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। This graph is important. Each enzyme E has a substrate as binding site and the molecule so that highly reactive enzyme substrate is produced, which is a short lived uh, enzyme substrate ES, EP and then product अलग हो जाएगा। <clears throat> Now catalytic cycle of enzyme के बारे में बात करें तो first substrate bind to the enzyme, fit to the active site. Uh, binding of substrate induce the enzyme to alter the shape, fitting more tightly around the substrate. The active site of enzyme is now close proximity of the substrate and break down the chemical bond of the substrate and new enzymatical pro uh, products can be formed. The enzyme release uh, the products uh, reactions of the free enzyme ready to bind with the ready to bind with another molecules of substrate and run through the catalytic cycle again. तो ये सारा चीज़ है। Now the factor affecting the enzyme activity, enzyme factor कौन सा है जो एंजाइम की एक्टिविटी को रोक सकता है? The temperature, pH and change the substrate construct and binding the specific chemical. Temperature, each enzyme function as narrow range of temperature, क्योंकि अगर आप टेम्परेचर फ्लक्चुएट करेंगे तो काम गड़बड़ हो जाएगा। Each enzyme show the highest activity at particular temperature and the optimum temperature. और <clears throat> Activity decline both below and above the optimum value. Low temperature preserve the enzyme in a temporary inactive state where the high temperature destroy the enzymatical action because the protein are denatured at the heat. pH के बारे में बात करें, the enzyme generally function as the narrow range of pH. Enzyme show the highest activity of particular pH. The activity decline both, uh, below and above optimum value. Uh, ये सारा चीज़ है। कंसंट्रेशन के बारे में बात करें, with the increase the substrate concentration the velocity of enzyme reaction increase first and then decrease. The activity of enzyme is also sensitive to the presence of specific chemicals that bind to the enzyme. Inhibition का मतलब होता है कि एंजाइम की एक्टिविटी को रोक दिया जाए, तो they are called inhibitions. Competitive inhibitor का मतलब ये होता है कि the inhibitor which is look like the substrate bind with the active site, मतलब वो सबस्ट्रेट की तरह दिखाई देता है बट वो सबस्ट्रेट होता नहीं है, जिसे एंजाइम की एक्टिविटी को रोक देगा। तो when the inhibitor closely resemble with the substrate it molecular structure and inhibit the activity of enzyme, the substrate cannot be bind, uh, the enzyme actions. Example बहुत इंपॉर्टेंट है, inhibition of succinic dehydrogenase by the malonate which are closely resembled with the succinate in the substrate. Such competition inhibition are often used to control the bacterial pathogen, right? Bacterial pathogen. Classification है, बस आप इसे एक बार रीड कर लीजिएगा। That's all. Thank you so much.